नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ravinder Singh helping hands पर। आज दोस्तों ancient history में हम Indus Civilization को पढ़ने वाले हैं, जिसे आप सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। तो Indus Valley Civilization दोस्तों, या सिंधु घाटी सभ्यता जिसे आप समझते हैं, इसकी शुरुआत तकरीबन 2500 से बीसी 2500 बीसी से साढ़े सत्रह सौ बीसी तक आंकी जाती है कार्बन डेटिंग के माध्यम से। तो मैंने लास्ट टाइम अपने पिछले लेक्चर में एक बात की थी कि जब चालकोलिथिक एज आया, बोले तो जब ब्रॉन्ज का चलन शुरू हुआ तो हम एक सभ्यता को विकसित करेंगे, वो सभ्यता थी आपकी Indus Valley Civilization. तो जब थर्ड मिलेनियम चालू हुआ, जब थर्ड मिलेनियम शुरुआत हुआ, यानी कि मिलेनियम में एक हज़ार साल होते हैं दोस्तों, तो तीन हज़ार बीसी से लेकर आपका ये दो हज़ार बीसी तक ये गणना चलेगी दोस्तों। तीन हज़ार बीसी से लेकर दो हज़ार बीसी तक ये गणना चलेगी। जब इसके तकरीबन 500 साल बीत गए, यानी कि आधी अवधि बीत गई, तकरीबन 2500 बीसी के आसपास के जब पास हम आए, तो बहुत सारे कल्चर यूनिफॉर्मली आपके डेवलप हुए। कहाँ पर सेटलमेंट्स कहाँ पर डेवलप हुई ये वाली आपकी, ये हुई आपकी पार्ट्स ऑफ पंजाब में, कुछ उत्तर प्रदेश में, कुछ गुजरात में, कुछ बलूचिस्तान में, सिंध में और आपके मकरान कोस्ट में। ये मकरान कोस्ट क्या है दोस्तों? ये आपका पाकिस्तान वाला हिस्सा है, तो ये आपका आपका बलूचिस्तान है। तो ये जो बलूचिस्तान के पास जो आपका कोस्टल एरिया है, इसी को हम मकरान कोस्ट कहते हैं। और ये जो सेटलमेंट्स थे नियरली दोस्तों पाँच लाख स्क्वायर माइल्स तक फैली हुई थी। ये बहुत ही ज़्यादा डेवलप्ड सिविलाइजेशन थी और ये इसको अपना जो नाम था, ये जो नाम है इसका Indus Valley Civilization, ये इसको रीजन इंडस के नाम से मिला है। यहाँ पर एक रिवर बहती है इंडस रिवर, इसी के नाम से इसके आसपास जो सेटलमेंट रहती थी इसी को Indus Valley Civilization कहा गया है दोस्तों। तो कुछ छोटी-छोटी बातें हैं वो जान लेते हैं पहले। अगर हम कुछ ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू के बारे में बात करें तो जो सबसे सूटेबल नाम इस सिविलाइजेशन को दिया जाता है दोस्तों, वो दिया जाता है आपका Indus Saraswati civilization. Indus Saraswati civilization इसलिए दिया जाता है क्योंकि 80% जो आपकी सिविलाइजेशन थी वो सरस्वती और ये इंडस नदी किनारे बसी हुई थी। अब हुआ क्या, जब ये निकल कर आया हमारे सामने, जब ये Indus Valley Civilization सबसे पहले Harappa की खोज हुई, दयाराम राम सैनी ने उसको, माफ़ कीजिएगा, दयाराम साहनी ने जब उसकी खोज की, तब हमें ये कार्बन डेटिंग से पता चला कि ये तकरीबन 2500 बीसी से लेकर साढ़े सत्रह सौ बीसी तक के आसपास का रहा होगा। तो इस सब में हम देखेंगे कि कैसे Indus Valley Civilization का स्प्रेड हुआ, कौन-कौन से इम्पॉर्टेंट उसके अंदर शहर पाए गए, क्या-क्या चीज़ें मिली और इसका अंत कैसे हुआ दोस्तों, इस बारे में हम जानेंगे।
सबसे पहले बात करते हैं टाउन प्लानिंग की। ये जो हमें शहर मिले थे, Harappa हो गया, मोहनजोदारो हो गया, चुन्हूदारो हो गया, इन सब में दोस्तों एक बहुत ही चीज़ कॉमन थी, मतलब ये वेल प्लान्ड थे। जो टाउन्स थे वेल प्लान्ड थे, ये ग्रिड सिस्टम फॉलो करते थे। ग्रिड सिस्टम दोस्तों कुछ ऐसा होता है दोस्तों, ये आपका रो और कॉलम वाला कुछ सिस्टम होता है, ग्रिड सिस्टम ऐसा। यहाँ पर कोई घर होगा, यहाँ पर कोई घर होगा, ये गलियाँ हैं दोस्तों, ये गलियाँ ऐसा कुछ, इसे ग्रिड सिस्टम कहते हैं। यहाँ पर रोड्स बहुत अच्छे बने हुए थे और पूरे के पूरे टाइम टाउन को दोस्तों रेक्टेंगुलर ब्लॉक्स में डिवाइड किया हुआ था, मतलब एक बहुत ही बेहतरीन टाउन को प्लान किया हुआ था दोस्तों। यहाँ पर पकी हुई ईंटें, बॉन्ट ब्रिक्स का इस्तेमाल किया है दोस्तों, पकी हुई ईंटें जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी की थी। यहाँ पर इसको मटेरियल का इस्तेमाल किया गया था बिल्डिंग्स बनाने के लिए। यहाँ का ड्रेनेज सिस्टम भी बहुत कमाल का था दोस्तों। अब क्यों कमाल का था यहाँ पर, जैसे आज की डेट में वाटर लॉगिंग हो जाती है, उस ज़माने में इनके यहाँ वाटर लॉगिंग नहीं होती थी, क्योंकि इनके यहाँ का ड्रेनेज सिस्टम काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड था। तो ये दिखाता है कि ये लोग हेल्थ और सैनिटेशन को लेकर कितना ज़्यादा कॉन्शियस थे, उनका सेंस ऑफ कॉन्शियसनेस दिखाता है। बात करते हैं दोस्तों रिलीजन की। अब यहाँ पर जो जिस, हाँ छोटी सी एक बात आपको बता देता हूँ दोस्तों, यहाँ पर जो था पहले मंदिर वगैरह नहीं हुआ करते थे। ये लोग जानवरों और पेड़, पेड़ों की पूजा करते थे, जानवरों की पूजा करते थे। यहाँ पे एक पशुपति महादेव इनके एक मेल डायटी हुआ करते थे, इनके देव हुआ करते थे पशुपति महादेव। आपने देखा होगा कई बारी एक आगे सील के बारे में भी आपको बताएंगे, जहाँ पर वो एक योगिक पोस्चर में बैठे हैं और नीचे ज़मीन पर बैठे हुए हैं। इनके दो फेस हैं और इनके दो सींग उगे हुए हैं, दो सींग वाला या मुकुट वगैरह इन्होंने शायद ऐसा कुछ पहन रखा है। और इनके आसपास चार जानवरों ने घेर रखा है। वो चार जानवर कौन-कौन से हैं? Elephant, tiger, rhino and buffalo. हर एक चारों जानवरों ने अलग-अलग दिशाओं में अपना मुंह कर रखा है और इनके पैरों के पास दो डियर भी बैठे हुए नजर आएंगे आपको। तो जो मेल डायटी थे दोस्तों, इनका नाम था पशुपति महादेव। ये आपको हड़प्पन सील्स पर भी नजर आएंगे। और यहाँ पर दोस्तों जो एविडेंस मिले हैं उससे ये पता चलता है कि फैलिक और योनि की पूजा होती थी। फैलिक बेसिकली लिंगम होता है, जैसे आप देखेंगे कि जैसे शिवलिंग होता है, शिव का लिंग बोले तो जो शिवजी हैं उनके जेनिटल पार्ट की जो है वो पूजा होती है। ऐसे ही उस ज़माने में योनि, जैसे हम फीमेल सेक्स ऑर्गन भी कहते हैं दोस्तों, इनकी भी वर्शिप होती थी।
अब यहाँ पर आग की पूजा भी होती थी। लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था कि आग का निर्माण कैसे हुआ था, आग की डिस्कवरी कैसे हुई थी, एक वो एक एक्सीडेंट से डिस्कवरी हुई थी, लेकिन उसके बाद क्योंकि आग बहुत ही ज़्यादा पवित्र मानी जाती है, आपने हिंदुइज्म में देखा होगा कि जब लोग शादी करते हैं तो अग्नि के सामने सात फेरे लेते हैं। पति जो है वो अग्नि के सामने कसम उठाता है कि वह उसका ख्याल रखेगा। तो फायर जो थी वो बहुत ज़्यादा पवित्र मानी जाती है, इसीलिए आग की भी पूजा होती थी। अब कैसे पता चला यहाँ पर आग की पूजा होती थी? तो कुछ साइट्स हैं दोस्तों, लोथल, कालीबंगन और Harappa की कुछ साइट्स हैं जहाँ पर फायर ऑल्टर्स मिले हैं। फायर ऑल्टर्स का मतलब क्या होता है? हवन कुंड, यानी कि यहाँ पर हवन होते होंगे दोस्तों। अब हवन होते हैं इसका मतलब ये नहीं है कि ये हिंदुइज्म को फॉलो करते होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। अभी यहाँ पर रिलीजन कुछ पक्का पता नहीं था कि ये हिंदुइज्म को ही फॉलो करते थे या किसी और धर्म को फॉलो करते थे, क्योंकि यहाँ पर जैनिज्म के भी ट्रेसेस मिले हैं दोस्तों। यहाँ के जो लोग थे, इंडस पीपल के जो लोग थे दोस्तों, ये गॉड की पूजा करते थे, लेकिन इन फॉर्म ऑफ ट्री। और ट्री कौन सा? पीपल का पेड़, जिसे हम साइंस की भाषा में फिकस रिलीजियोसा भी कहते हैं। और जानवरों में यूनिकॉर्न वगैरह और बफलो और गाय की पूजा मैंने आपको पहले बताया है कि इनकी पूजा, जानवरों की पूजा ये लोग करते थे। कुछ लोग दोस्तों इसी ज़माने में भूत में भी विश्वास करते थे, ईविल फोर्सेस में भी विश्वास करते थे। तो ये कुछ तंत्र मंत्र का इस्तेमाल करते थे अपनी रक्षा करने के लिए उनके अगेंस्ट। तो एमुलेट्स आपके होते हैं तंत्र मंत्र, तंत्र विद्या, यानी कि यहाँ पर तांत्रिक भी रहे होंगे दोस्तों। तंत्र मंत्र आपने कई सारी मूवीज में देखा होगा कि भूत को भगाने के लिए मंत्रों और तंत्रों का प्रयोग किया जाता है। ये देखिए दोस्तों कैसे पीपल के पेड़ की पूजा हो रही है। यहाँ पर देखिए उनको चढ़ावा चढ़ाया जा रहा है और सभी पीपल के पेड़ के इधर उधर रिवॉल्व कर रहे हैं। बात करते हैं दोस्तों आर्ट एंड क्राफ्ट की, बोले तो वहाँ की कला और वहाँ के बनाए गए सामान की। अब क्योंकि हड़प्पन कल्चर या फिर Indus Valley Civilization जो है दोस्तों वो पूरी तरीके से ब्रॉन्ज एज को बिलोंग करती है। ब्रॉन्ज मैंने बताया आपको, कॉपर और टिन को जब मिलाते हैं तो ब्रॉन्ज बनता है, कांसा बनता है। कांसे के सारे आपके जो थे ऑर्नामेंट्स भी रहे हैं, आपके जो वेपन्स वगैरह थे वो भी ब्रॉन्ज के रहे थे, क्योंकि ये थोड़ा बहुत स्ट्रॉन्ग रहता है, क्योंकि आयरन का इस्तेमाल तो इस ज़माने में होता नहीं था। आयरन तो लोगों को पता भी नहीं था कि आयरन भी होता है कोई।
यहाँ पर दोस्तों कॉटन के फैब्रिक्स बहुत ज़्यादा कॉमन थे और सर्दियों में लोग ये वूलन ही पहनते थे। जो किसी की जानवर की जो खाल वगैरह है उससे वूल निकाल लेते थे और अपने लिए कुछ पहनने का बना लेते थे। यहाँ के आदमी और औरत दोनों ही ऑर्नामेंट्स के बहुत ज़्यादा शौकीन थे, ज्वेलरी के बहुत ज़्यादा शौकीन थे। तो वो ज्वेलरी गोल्ड की बनी होती थी, कोई सिल्वर की, कोई आइवरी आइवरी जो हाथी दांत होता है उसके मटेरियल की बनी होती थी और कुछ कॉपर की बनी होती थी दोस्तों, तांबे की। उन्हें सजने संवरने का भी बहुत शौक था। यहाँ पर इसी ज़माने में पॉटर्स व्हील का भी इस्तेमाल किया जाता था दोस्तों। यानी कि यहाँ पर मैंने बताया था कि पिछले लेक्चर में कि पहिए का जो है आविष्कार हो चुका था, इसी का इस्तेमाल करके यहाँ पर पॉटरी भी की जाती थी दोस्तों। बहुत ही सुंदर सुंदर जो थे फ्लावर वास और भी बहुत सारी कलाकृतियाँ आर्टिफैक्ट्स बनाए जाते थे। यहाँ के दोस्तों लोग डाइस गेम, जिसे हम लूडो कहते हैं हमारी मॉडर्न भाषा में, ऐसा ही ये कुछ लोग गेम खेलते थे, जिसे हम लूडो कहते हैं। ये लोग शायद जैसे महाभारत में कुछ चौसा वौसा कुछ कहते थे, चौसा कहते थे, I don't remember exactly, but I शायद चौसा कहते थे, ये कुछ लूडो जैसा होता था। तो ये दोस्तों वो डाइस है जो मिला था, और ये डाइस जो था दोस्तों ये स्टैंडर्ड नहीं था, क्योंकि आमतौर पर हम जानते हैं जो लूडो का जो डाइस होता है उसके जो ऑपोजिट फेसेस का सम जो होता है वो हमेशा सेवन होता है। जैसे अगर ऊपर फाइव है तो इसके जस्ट बिल्कुल ऑपोजिट वाली जो साइड होगी वहाँ पर टू होगा, तभी तो ये मिलकर सेवन बनेगा दोस्तों, क्योंकि जो स्टैंडर्ड डाइस होता है उसका ऑपोजिट फेस का सम जो होता है वो सेवन होता है, और जो स्टैंडर्ड डाइस नहीं होता उसका ज़रूरी नहीं है कि ऑपोजिट फेस का सम सेवन हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो ये जो है मानक पासा जिसे आप कहते हैं या फिर स्टैंडर्ड डाइस, ये वो नहीं था दोस्तों। फिर बात करते हैं यहाँ पर खेती बाड़ी और यहाँ के आर्थिक ज़िंदगी की दोस्तों। अब क्योंकि एग्रीकल्चर होने लगा था, पिछले बार जब मैंने आपको बताया था कि यहाँ के लोग जो थे वो एग्रीकल्चर करने लगे थे और परमानेंट सेटलमेंट हो गई थी, अब एक जगह ये लोग रुकना शुरू हो गए थे। जब एक जगह रुकेंगे तभी तो कोई सिविलाइजेशन वो करेगी, डेवलप होगी, ग्रो करेगी। तो यहाँ पर लकड़ी के प्लोज इस्तेमाल करने जाने लगे खेतों को जोतने के लिए। प्लो को हम हिंदी में हल भी कहते हैं दोस्तों। हल एक लकड़ी का एक टूल है जिसका इस्तेमाल करके हम माटी को पलटते हैं या खेत को तैयार करते हैं रोपण के लिए। अब यहाँ के जो लोग थे दोस्तों, इतना अनाज उगा लेते थे कि ये अपने आप को फीड कर सके। यहाँ पर जो बड़ी बड़ी ग्रैनरीज थी, जो जो महल थे, उन्हीं के अंदर एक बहुत बड़े बड़े स्टोर हुआ करते थे जहाँ पर ये ग्रेन्स को स्टोर करते थे।
अब क्योंकि यहाँ पर सिक्कों का चलन नहीं देखा गया है कभी भी, यहाँ पर सिक्कों के कोई एविडेंस भी नहीं मिले हैं, तो इसलिए ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर बार्टर सिस्टम फॉलो होता होगा, बार्टर सिस्टम फॉलो होता होगा। अब बार्टर सिस्टम में आपको पता है दोस्तों कि जो मान लीजिए आपने, आपको वीट का रिक्वायरमेंट है, आपको वीट का रिक्वायरमेंट है और मुझे राइस का रिक्वायरमेंट है, तो हम आपस में क्या कर लेंगे, बदलवा लेंगे इसको, इसको बदलवा लेंगे। लेकिन हमें पता है दोस्तों कि चावल जो होता है वो गेहूँ से सस्ता होता है। चावल जो है दोस्तों वो गेहूँ से थोड़ा सस्ता होता है, और अगर हम एक किलो गेहूँ देंगे तो उसके बदले एक किलो चावल थोड़े ना लेंगे। तो इनके कुछ रेशियोज फिक्स थे, इनके कुछ रेशियोज फिक्स थे दोस्तों। जैसे कि अगर हम वीट और राइस की ही बात करें तो वीट और राइस में एक रेशियो हमने पढ़ा है जो है वन इस टू सिक्सटीन, यानी कि अगर एक भाग गेहूँ देंगे तो सोलह भाग चावल का देंगे। फिर यहाँ पर एक शहर डिस्कवर होता है दोस्तों, हड़प्पन शहर है लोथल, जो कि आपका गुजरात में पड़ता है। यहाँ पर एक बहुत बड़ा डॉकयार्ड जो था वो डिस्कवर किया गया था। इसके बारे में आगे तफसील से बात करेंगे जब लोथल के बारे में पढ़ेंगे दोस्तों। अब यहाँ पर देखते हैं व्यापार और सील्स के बारे में। अब यहाँ पर जो इंटर रिलीजन ट्रेड था दोस्तों, वो अपने स्टेट के अंदर ही, जैसे कि राजस्थान हो गया, सौराष्ट्र हो गया, या महाराष्ट्र हो गया, या साउथ इंडिया के कुछ पार्ट्स हो गए, या वेस्टर्न यूपी के, बिहार के कुछ पार्ट्स हो गए, यहाँ पर तो इंटर रीजनल ट्रेड चलता था। लेकिन फॉरेन ट्रेड जो था दोस्तों वो ज़्यादातर दूसरी सभ्यताओं के साथ किया जाता था, जिसमें मेसोपोटामिया और बहरीन, ये दो सिविलाइजेशन बहुत ज़्यादा अहम मायने रखते हैं। यहाँ पर सील्स जो थे दोस्तों, ये सील्स जो थे स्टीएटाइट पत्थर के बनते थे। एक पत्थर होता है जो कि जिसमें ज़्यादातर पाउडर टाइप का होता है, जिस, जिसके ऊपर हम इम्प्रेशन डालकर उसे जो है बनाते हैं। ये देखिए दोस्तों, पशुपति महादेव का ये सील है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, राइनोज ने और ये जो एलिफेंट है और ये टाइगर है, इन सबने इनको घेरे हुए हैं। और इनके पैरों के पास देखिए दोस्तों, पैरों के पास जो है वो दो डियर हैं और ये दो सींग हैं इनके और इनके दो मुंह है, एक इस तरफ है दोस्तों और एक इस तरफ है। तो ये बेसिकली पशुपति महादेव का सील है, जिससे पता चलता था कि यहाँ पर बहुत ही ग्रेटेस्ट आर्टिस्टिक क्रिएशंस वाले लोग रहते हैं। मतलब इनके बनाने का तरीका इतना गजब का है या गजब का था कि क्या ही कहने। तो ये बेसिकली जो सील्स होती थी ये स्टीएटाइट के बनते थे और स्टीएटाइट के टाइप का पत्थर है दोस्तों।
तो जितनी भी सील्स अभी तक हमने देखी हैं, इनके ऊपर ज़्यादातर जानवर एनग्रेव्ड किए हुए थे और इनके ऊपर कुछ छोटी छोटी इंस्क्रिप्शंस भी लिखी हुई थी, जिनकी लैंग्वेज को डेसिफर करना अभी थोड़ा सा मुश्किल हो गया है, क्योंकि अभी तक हमने जो सबसे पुरानी भाषा को डेसिफर किया है वो आपकी ब्राह्मी स्क्रिप्ट, जो कि फिफ्थ सेंचुरी से हमने डेसिफर कर ली है। तो मेजर साइट्स की बात करेंगे अब दोस्तों, तो सबसे पहले आपका Harappa शहर का खोज हुआ था, दयाराम साहनी ने इसका खोज किया था 1921 में। अब यहाँ पर क्या हुआ था दोस्तों, एक मेल नेकेड मेल बॉडी जैसा कुछ स्टैचू मिला था, जिसमें क्या हुआ था दोस्तों, वो बिना कपड़ों के था। जैसे कि आपने जैनिज्म में देखा होगा, जो बाबा लोग होते हैं वो बिना कपड़ों के ही चलते हैं, जैसे ही मतलब उनका ये मानना होता है कि हम जैसे थे वैसे ही इस दुनिया में रहेंगे, जैसे वो लोग पैदा हुए थे ऐसे ही इसमें रहेंगे। तो Harappa के शहर में दोस्तों तकरीबन आज आप अब तक 891 सील्स डिस्कवर हो चुकी हैं। वैसे अभी तक Harappa से मिली हुई जितनी भी सील्स हैं तकरीबन 891 सील्स डिस्कवर हो चुकी हैं। ये नंबर जो है ये अपने आप का 40% है, मतलब Indus Valley Civilization में जितनी भी सील्स मिली हैं सबसे ज़्यादा सील्स आपकी Harappa में मिली हैं। अब एक और बात है यहाँ पर दोस्तों, ग्रैनरी से लेकर सिटाडेल तक का जो एरिया था दोस्तों, यहाँ पर बड़े-बड़े सर्कुलर प्लेटफॉर्म्स पाए गए हैं, जो ऐसा माना जाता है कि वो ग्रेन्स कूटने में यानी कि पाउंडिंग ऑफ ग्रेन्स के शायद काम आते हों। अब सिटाडेल क्या है दोस्तों और लोअर टाउन, या आपने बहुत ही पहले उसमें पढ़ा होगा मोहनजोदारो के टॉपिक में या एनसीईआरटीज में पढ़ा होगा कि जो आपका पूरा सेटलमेंट था उसको दो भागों में बांट दिया गया था। एक सिटाडल बोले तो जो अपर पार्ट था और लोअर टाउन जो कि आपके आम नागरिक जहां पर रहते थे, जहां आम जनता रहती थी। तो जो लोअर लेवल था दोस्तों, यहाँ पर ग्रैनरी और सिटाडल के नीचे जो लोअर लेवल था ये बहुत ज़्यादा क्राउडेड एरिया होता था और यहाँ पर आमतौर पर एक रूम वाले मकान होते थे। ऐसा माना जाता है कि यहाँ ये दासों के घर होंगे। दासों बोले तो उनके राजाओं के या उनके मर्चेंट क्लास के जो स्लेव्स हैं जो वो खरीद के लाते थे दूसरी सभ्यताओं से, ये उनके घर रहे होंगे। नेक्स्ट आपका मोहनजोदारो है दोस्तों। अब मोहनजोदारो बेसिकली राखल दास बनर्जी इसका सबसे बड़ा योगदान है इसमें खोज में, जो कि सन 1922 में खोजा गया था। मोहनजोदारो, अगर सिंधी भाषा की बात करें दोस्तों तो मोहनजोदारो का अर्थ निकल कर आता है माउंड ऑफ डेड, मृतकों का टीला।
यानी कि यहाँ पर काफ़ी मौतें हुई थी, जिसलिए इसको मोहनजोदारो कहा जाता है। इसमें देखेंगे इसका अंत कैसे होता है। बहुत ही इंटरेस्टिंग शहर है, बहुत ही ज़्यादा चर्चा में रहता है। तो देखते हैं दोस्तों, अब यहाँ पर क्या हुआ था दोस्तों, the great bath एक बहुत ही बड़ी पब्लिक प्लेस थी जो कि अनर्थ हुई थी और ये सिटाडल के बिल्कुल सेंटर में थी। ऐसा माना जाता है कि इसमें यहाँ पर रिचुअल बेदिंग साइट थी ये। ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर जो है शाही और जो मतलब एक नहाने का एक कुंड था जहाँ पर सारे शायद से कुछ परंपराएँ वगैरह फॉलो करके यहाँ पर लोग नहाने आते होंगे। अब ये ब्यूटीफुल ब्रिक वर्क यहाँ पर देखने को मिलता है आपको, एक ब्यूटीफुल ब्रिक वर्क आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें क्या था, जो फ्लोर था दोस्तों आपका, जो तल था वो पकी हुई ईंटों से बना था, जो कि जिप्सम और मोटार के घोल से सेट कर दिया गया था, यानी कि बहुत ही चिकना रहा था थोड़ा, मतलब उसको प्लेन कर दिया था, बहुत ज़्यादा स्मूथ कर दिया था। अब यहाँ पर दोस्तों हमें एक और बात समझ में आती है कि जो मोहनजोदारो दोस्तों ये सबसे लार्जेस्ट सिटी रही है या लार्जेस्ट साइट रही है, जितने भी अभी तक Harappa के खोज हुए हैं, शहरों के जितने भी खोज हुए हैं, मोहनजोदारो इन सब में बड़ा था, लार्जेस्ट था। अब क्योंकि वो लार्जेस्ट था तो इसीलिए यहाँ पर मल्टीपिलर्ड असेंबली हॉल भी देखने को मिला, बड़ी-बड़ी रेक्टेंगुलर बिल्डिंग्स भी देखने को मिली, और ऐसा माना जाता है कि मोहनजोदारो शहर को शायद एज अ कैपिटल भी सर्व किया जाता हो, यानी कि यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए भी इस शहर को इस्तेमाल किया जाता हो। तो आप इसे लिख सकते हैं कि जो है एविडेंस है यहाँ पर कि मल्टीपिलर्ड असेंबली हॉल यहाँ देखने को मिले हैं, बड़े-बड़े या बिग रेक्टेंगुलर बिल्डिंग्स यहाँ पर देखने को मिली हैं, जिन बिल्डिंग्स को हम एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए शायद सर्व करते हों। यहाँ पर एक और बात है दोस्तों, यहाँ की जो गलियाँ थी दोस्तों, जो मैंने कहा कि आपको जो मोहनजोदारो था, यहाँ की जो गलियाँ थी ये 33 फीट चौड़ी थी। अगर मान लीजिए शहर है, ये गली है, तो इन गली की जो चौड़ाई थी वो तकरीबन 33 फीट के आसपास थी, यानी कि काफ़ी चौड़ी चौड़ी गलियाँ थी यहाँ पर, जो कि नॉर्थ से साउथ रन करती थी और ईस्ट से वेस्ट रन करती थी। अभी मैंने बताया आपको ग्रिड सिस्टम यहाँ फॉलो होता था, यानी कि ऐसे कुछ रहा होगा। तो ये चौड़ी चौड़ी गलियाँ हैं दोस्तों, ये मान लीजिए नॉर्थ से साउथ की तरफ रन कर रही हैं, ये आपकी वेस्ट टू ईस्ट रन कर रही है ये गलियाँ, तो ये बहुत ज़्यादा चौड़ी गलियाँ थी और ये आपका इंटरसेक्शन है। यहाँ पे एक और बात है दोस्तों, ये जो गलियाँ थी दोस्तों एक दूसरे को राइट एंगल्स पर काटती थी, यानी कि इनकी प्लानिंग इतनी बेहतरीन थी, एक रेक्टेंगुलर ब्लॉक्स में बदल दिया था इन्होंने अपने टाउन को। यहाँ पर हमें इंडियन शीप्स का एक एविडेंस पाया जाता है जो कि एक सील पर भी हमें देखने को मिलता है, जो कि हमें एक सील पे भी देखने को मिलता है। इस पे एक सील थी और उस पर एक इंडियन शिप का ड्राइंग बना हुआ था, ड्रॉ नहीं कहूँगा उसको, पंच मार्क करके बनाया हुआ था। और यहाँ पर एक पीस ऑफ क्लोथ भी मिला है जो कि बुना हुआ था, वोवन था। यहाँ पर एक ब्रॉन्ज की डांसिंग गर्ल भी मिली है जो कि एक मूर्ति थी। यहाँ पर एक स्टीयरटाइट का बना हुआ स्टैचू भी मिला है किसी प्रीस्ट का, और एक सील जिस पर पशुपति महादेव की प्रिंट की हुई थी, या आप उसको कह सकते हैं छाप थी, उसको आप ऐसे समझ सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों पैरेलल रोज में दो रूम के कॉटेज भी फाइंड किए गए थे, जहाँ पर ऐसा माना जाता है कि कुछ गरीब लोग या कुछ वर्कर्स वगैरह वहाँ के सोसाइटी के शायद रहते हों, उनको इस्तेमाल करते हों। मोहनजोदारो में एक बात याद रखनी है दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर जो है भट्टी से निकली हुई ईंटों से ये शहर बनाया गया था, यानी कि ईंटें इतनी ज़बरदस्त तरीके से पकाई हुई थी कि सालों साल उनका कुछ नहीं बिगड़ना था, इतनी ज़्यादा बढ़िया वो ईंटें थी दोस्तों। और ये भी माना जाता है कि जितने भी एक्सकावेशन हुए हैं मोहनजोदारो को लेकर, जितनी भी डिस्कवरीज हुई हैं, यहाँ ऐसा माना जाता है दोस्तों कि तकरीबन सात बार यहाँ पर फ्लड आया होगा, सात बार यहाँ पर फ्लड आया होगा, क्योंकि इतनी बड़ी सभ्यता एकदम से वैनिश हो गई। इसके पीछे कारण जो था दोस्तों, कई लोग कुछ कारण मानते हैं, कोई लोग अलग-अलग कारण मानते हैं, लेकिन सबसे बड़ा कारण जो था इसके पीछे वो था दोस्तों कि यहाँ की मिट्टी में जो थी वो फर्टिलिटी कम हो चुकी थी, लगातार फ्लड की वजह से सॉइल इरोजन हो गया था, तो यहाँ की सभ्यता बिल्कुल ही मतलब विनाश के कगार पर खड़ी थी और धीरे-धीरे ऐसा हुआ भी, ये सभ्यता बिल्कुल एक तरीके से गायब हो गई दोस्तों। हाँ, कालीबंगन, कालीबंगन बहुत इंपॉर्टेंट है। कालीबंगन दोस्तों ब्रजवासी लाल एक बहुत बड़े आर्कियोलॉजिकल रहे हैं, जो डायरेक्टर जनरल भी रह चुके हैं आपके ASI archaeological survey of India के। 1961 में उन्होंने कालीबंगन की डिस्कवरी की। कालीबंगन अगर इस शब्द को अलग-अलग किया जाए तो काली मतलब होता है दोस्तों ब्लैक कलर, और आपका जो बंगन होता है दोस्तों उसको कहते हैं बैंगल्स, चूड़ियाँ। तो काले रंग की चूड़ियाँ, कालीबंगन, इस शब्द का अर्थ ये निकल कर आता है। अब यहाँ पर जो एविडेंस मिलते हैं दोस्तों वो ये मिलते हैं कि यहाँ पर प्री हड़प्पन और पोस्ट हड़प्पन कल्चर फेजेस को भी यहाँ पर शायद देखा गया होगा, क्योंकि ये सिटी जो थी वो अगर हम मोहनजोदारो से इसको कंपेयर करें तो लेस डेवलप्ड थी।
लेकिन यहाँ पर जो आ, इस मैं इसलिए लेस डेवलप कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे जो हमें एविडेंस मिले हैं दोस्तों, वो मिले हैं मड ब्रिक फोर्टिफिकेशन के। मड ब्रिक बोले तो कच्ची ईंटें, वो पकी हुई ईंटें नहीं थी, बर्न्ट ब्रिक्स नहीं थी, ये मड ब्रिक्स थी, जिनको सिर्फ एक आकार दिया जाता है मिट्टी का, उसे सुखा दिया जाता है जिससे वो थोड़ी सी हार्ड हो जाती है। लेकिन ये ब्रिक्स ज़्यादा नहीं चलती हैं, बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाती हैं या यूँ कह लें कि डिस्ट्रॉय हो जाती हैं। तो जो कालीबंगन शहर था, इसका जो फोर्टिफिकेशन किया हुआ था, फोर्टिफिकेशन मतलब इसकी जो किलेबंदी की हुई थी दोस्तों, वो कच्ची ईंटों से की गई थी। इसलिए हम कह सकते हैं कि ये मोहनजोदारो के कंपैरिजन में लेस डेवलप रहा होगा। यहाँ पर जो आर्कियोलॉजिस्ट ने जो डिस्कवर किया दोस्तों, वो दो प्लेटफॉर्म्स को डिस्कवर किया है जहाँ पर फायर ऑल्टर्स मिले हैं। फायर ऑल्टर्स, हवन कुंड, इसका मतलब यहाँ पर हवन वगैरह या फिर कुछ सेक्रीफाइस की प्रैक्टिसेस जरूर होती होंगी। यहाँ पर जितने भी हमने ये देखे कि प्री हड़प्पन जो फेज था, वो ये था कि पहले के टाइम पे जो हल लकड़ी का इस्तेमाल हो रहा था दोस्तों, उससे पहले जो टूल रहे होंगे वो पत्थर के टूल्स थे, तो उनसे खेतों को तैयार करना, मिट्टी को पलटना, जो एग्रीकल्चर रहा होगा वो कालीबंगन के कंपैरिजन में थोड़ा सा अलग रहा होगा। और कालीबंगन की जब स्थापना हुई होगी, जब ये बना होगा शहर या सभ्यता डेवलप हुई होगी, तो इनका खेती करने का तरीका अलग रहा होगा। तो हम यहाँ पर प्री हड़प्पन और हड़प्पन पीरियड, इन दोनों में एक बात देखते हैं कि फील्ड्स को जो आ, आप ये कह लीजिए कि जो फील्ड को प्लो किया जाता था वो सेम तरीके से प्लो नहीं किया जाता होगा। और यहाँ पर जो व्हील था दोस्तों वो बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट रहा इनके लिए, क्योंकि यहाँ पर आपको कार्ट व्हील जो ऐसा होता है ना, सामान ले जाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, आप इसको ऐसे समझ लीजिए। देखिए मान लीजिए ये कुछ ट्रॉली है, इसमें मुझे कुछ सामान ले जाना, तो यहाँ पर मैं कुछ व्हील फिक्स कर दूंगा जिसमें इसमें सामान डालकर मैं इसे धक्का मार के ले जाऊंगा। ये ट्रॉली टाइप का कुछ था। तो यहाँ पर भी इसके हमें प्रमाण मिले हैं कार्ट व्हील के। तो इसका मतलब ये समझ में आ सकता है कि कालीबंगन में कार्ट व्हील का इस्तेमाल होता था, और कहीं भी हमें कुछ भी सबूत कार्ट व्हील के नहीं मिले हैं, सिर्फ कालीबंगन में ही मिले हैं। बोले तो इन्होंने जब व्हील का डिस्कवरी हुआ तो उससे बहुत यूजफुल चीज़ें करना बहुत जल्दी सीख लिया था। तो कालीबंगन के बारे में हमने जाना, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपकी है दोस्तों धौलावीरा। धौलावीरा जो है दोस्तों वो जगतपति जोशी, जिसे आप जेपी जोशी के नाम से जानते हैं, इन्होंने 1967 और 1968 के आसपास धौलावीरा की खोज की थी।
और ये सबसे लेटेस्ट और सब दो जो लार्जेस्ट शहर थे हड़प्पन साइट सेटलमेंट्स के इंडिया के अंदर, तो ये उनमें से एक था। दूसरा था आपका राखी गढ़ी, जो कि हरियाणा में पड़ता है दोस्तों, राखी गढ़ी। अब धोलावीरा के बारे में एक बात बहुत खास है, तो सबसे पहले बाकी हड़प्पन साइट्स के बारे में समझते हैं एक चीज़। मान लीजिए दोस्तों ये वो सेटलमेंट है, तो यहाँ पर क्या हुआ था दोस्तों, मैंने आपको पहले ही बताया कि इसको दो भागों में बांट दिया गया था, दो भागों में बांट दिया गया था। ये जो ऊपर वाला हिस्सा था इसे सिटाडल कहा गया था, इसे सिटाडल कहा गया था, बोले तो ये अपर पार्ट था, सिटाडल कहा गया था। और जो नीचे वाला भाग था इसे लोअर पार्ट कहा गया था, या लोअर टाउन कह लीजिए इसको। अब लोअर टाउन में जो थी वो लोग रहते होंगे, वहाँ की आम जनता रहती होगी, और सिटाडल में यहाँ के जो रिच क्लास या फिर आप इसको ऐसा समझ लीजिए जो बड़े बड़े मर्चेंट होंगे वो रहते होंगे, क्योंकि यहाँ पर ग्रैनरी थी और ग्रैनरी के अंदर स्टोर करना बड़े ज़्यादातर ग्रेन्स को, क्योंकि ग्रेन्स क्या है बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं, बारिश है, धूप है, बहुत सारी चीज़ें हैं, एनवायरनमेंट भी एक, एक, एक कॉज है जिसकी वजह से स्टोर करना प्रॉपरली बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाता है। तो सिटाडल में बहुत बड़ी बड़ी ग्रैनरीज थी, अनाज का भंडार था जहाँ उनको स्टोर किया जाता था। लेकिन आपका धोलावीरा दो नहीं तीन पार्ट्स में डिवाइडेड था दोस्तों। जी हाँ, तीन पार्ट्स में डिवाइडेड था, सिटाडल और ये मिडल, मिडल वाला पार्ट और ये लोअर वाला पार्ट। अब यहाँ पर जो मिडल वाला पार्ट था इसे मिडल टाउन कहते थे। तो मिडल टाउन में दोस्तों बेसिकली क्या होता था, ऊपर वाले दो हिस्सों को तो बहुत अच्छे से प्रोटेक्शन दी जाती थी, ऊपर वाले हिस्सों को तो रेक्टेंगुलर फोर्टिफिकेशन करके बहुत तगड़े तरीके से प्रोटेक्ट किया जाता था। सिटाडेल और मिडल टाउन को बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट किया जाता था। लोअर टाउन को आप ऐसे समझ सकते हैं कि लोअर टाउन में ऐसा माना जाता था कि यहाँ पर जो लोग रहते हैं, यहाँ पर जो लोग रहते हैं वो या तो आपके नॉर्मल आम इंसान रहे होंगे या पेजेंट्स रहे होंगे या दूसरे वर्कर्स रहे होंगे, क्योंकि सिटाडेल में तो मर्चेंट रहते थे, मिडल टाउन में इन्हीं मर्चेंट्स के भाई भतीजे रिश्तेदार रहते थे जिनको इन्होंने प्रोटेक्शन कर रखा था। लोअर टाउन के पास कोई प्रोटेक्शन नहीं थी, यहाँ पर आम जनता रहती थी दोस्तों। धोलावीरा के बारे में हमने जाना। अब बात करते हैं दोस्तों अगले शहर के बारे में, आपका लोथल। जो लोथल जो है दोस्तों इसे रंगनाथा राव ने डिस्कवर किया था सन 1957 में। ये इकलौती ऐसी इंडस साइट है जहां पर आर्टिफिशियल ब्रिक डॉकयार्ड हमें देखने को मिलता है, यानी कि जो ईंटें थी वो कैसी थी, आर्टिफिशियल थी।
ये डॉकयार्ड को ये लोग अपना मेन सी पोर्ट की तरह क्या करते होंगे, सर्व करते होंगे, क्योंकि इसके अराउंड बहुत ही बड़ी मैसिव वॉल बना रखी थी ताकि जब कभी फ्लड वगैरह आए तो इससे कोई ज़्यादा भारी नुकसान हो ना, क्योंकि यही वो इलाका था गुजरात का लोथल जहाँ से ये लोग अपना ट्रेड करते होंगे मेसोपोटामिया और बहरीन की सभ्यताओं से। तो लोथल ही वो जगह है दोस्तों जिन्होंने राइस कल्टीवेट किया रहा होगा। सन 1800 बीसी में इसके हमें प्रमाण मिलते हैं। और जो ओनली इंडस साइट है जहां पर राइस हस्क यानी कि जो चावल के ऊपर जो कवरिंग होती है, जो उसका हस्क होता है, वो भी हमें यहाँ पे फाइंड हुआ है। और ये कहाँ फाइंड हुआ है दोस्तों? रंगपुर में। और रंगपुर कहाँ है? अहमदाबाद के पास एक शहर है दोस्तों, रंगपुर। यहाँ पर फायर ऑल्टर्स भी मिले हैं हम लोगों को, हवन कुंड मिले हैं। इसका मतलब क्या दोस्तों, यहाँ पर अग्नि की पूजा रही होगी, यहाँ पर सेक्रीफाइस वगैरह किया जाता रहा होगा। अब सेक्रीफाइस का अर्थ कई लोग समझते हैं कि जानवरों की बलि दी जाती है। जी नहीं, सेक्रीफाइस का अर्थ होता है दोस्तों यज्ञ। यज्ञ मतलब जिसे आप यज्ञ भी कहते हैं कई बारी। इसकी ज्ञ की करेक्ट प्रोनाउंसिएशन ज्ञ नहीं होती, ज्ञ होती है, क्योंकि ये अलग उससे बनता है। इसके बारे में फिर कई बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर समझ में आता है कि ये लोग यज्ञ करते होंगे। यहाँ पर हमने लोथल की बात की दोस्तों, बहुत सारी अलग-अलग चीज़ों की बात की। अब आगे बढ़ते हैं अपने डिक्लाइन की ओर। ये सभ्यता गायब कैसे हो गई एकदम से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ लोग ऐसा डिस्क्राइब करते हैं कि यहाँ पर जो सॉइल थी उसकी फर्टिलिटी डिक्रीज हो चुकी थी, क्योंकि आसपास जितने भी नेबरिंग डेजर्ट थे उनकी वजह से यहाँ की सॉइल में सलाइनिटी इंक्रीज हो गई थी, जिसकी वजह से इनकी फर्टिलिटी डिक्रीज हो गई थी। तो एक ये भी माना जाता है कारण। कुछ बताते हैं कि यहाँ पर लैंड में डिप्रेशन आ गया था। वाह भाई वाह, लैंड में भी डिप्रेशन आने लगा है, जिसकी वजह से फ्लड्स वगैरह कॉज हुए, बाढ़ आ गई। अरे भैया, ज़मीन में डिप्रेशन आने से बाढ़ नहीं आती है। जब नदी का लेवल बढ़ जाता है, जब नदी में ज़्यादा पानी आ जाता है और नदी अपने आपे में नहीं रहती है, तब फ्लड्स आते हैं। तो ये भी एक कारण रहा होगा, क्योंकि हमने देखा मोहनजोदारो में भी सात से ज़्यादा बार फ्लड आया, जिसकी वजह से वो सभ्यता भी ख़त्म हो गई। और कुछ लोग आज भी ये मानते हैं कि आर्यंस ने इन्हें डिस्ट्रॉय कर दिया। कई लोग कहते हैं कि आर्यन की थ्योरी देते हैं कि आर्यंस लोग बाहर से आए थे, कोई कुछ कहता है, कहते हैं कि आर्यंस जो है वो सेंट्रल एशिया से आए थे। ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। आर्यंस जो थे वो दोस्तों वो मूल रूप से भारतीय ही हैं। इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा कि हम आर्यंस हैं, हम हमारी उत्पत्ति कैसे हुई है।
इस बारे में मैं आपसे ज़रूर बात करूँगा आर्यंस की थ्योरी को लेकर। बहुत ही गलत गलत जानकारी आर्यंस को लेकर फैलाई जाती है कि आर्यंस सेंट्रल एशिया से आए या कह लें दूसरे किसी सभ्यता ने आकर, हम आर्यंस ने आकर यहाँ पर कब्जा कर लिया। इस बारे में हम तफसील से बात ज़रूर करेंगे। कुछ स्कॉलर्स भी ऐसा मानते थे कि भैया जब ट्रेड बंद होने लगी, जब ट्रेड की कमी होने लगी, अब पर्टिकुलरली जो सुमेरियंस थे, सुमेरियंस बोले तो अपने वही मेसोपोटामिया वाले सभ्यता वाले लोग, जब इन्होंने हमसे व्यापार बंद कर दिया, इन्होंने जब हमसे व्यापार बंद कर दिया, और देखो इंटर रीजनल व्यापार तो चल ही रहा था, लेकिन जो ओशनिक ट्रेड थी ना, जिसमें समुद्र का इस्तेमाल करके हम दूसरी सभ्यताओं के पास जाते थे, ऐसा माना जाता है कि उन्होंने हमसे व्यापार करना बंद कर दिया, जिसकी वजह से हमारी ये सभ्यताएँ खत्म हो गई। जब किसी के पास व्यापार ही नहीं होगा, धन नहीं होगा खाने खर्चने के लिए या खाने के लिए, तो वो कैसे जिंदा रहेगी वो सभ्यता, वो ज़्यादा नहीं चल पाएगी वो सभ्यता, जिसकी वजह से यहाँ पर डिक्लाइन देखने को मिला दोस्तों। लेकिन सबसे ज़्यादा जो माना जाता है कि डिक्लाइन हुआ क्यों, ये माना जाता है इस सब इन सिविलाइजेशंस का कि यहाँ पर इकोलॉजिकल जो इम्बैलेंस हो गया, जो यहाँ पर इकोलॉजिकल इम्बैलेंस हुआ, यहाँ पर कई माना जाता है कि डेजर्टिफिकेशन हो गई, कोई कहता है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा फ्लड्स आए। एक फ्लड्स या नेचुरल हम इकोलॉजिकल इम्बैलेंस को तो हम जिम्मेदार ठहरा सकते हैं किसी सभ्यता के ख़त्म होने के पीछे, लेकिन क्योंकि बाकी जो भी पॉइंट्स हैं वो इतने ज़्यादा कन्विंसिंग नहीं हैं, इतने ज़्यादा कन्विंसिंग नहीं है कि हम इस बात को माने कि इनकी वजह से हमारी सभ्यताएं ख़त्म हो गई, और जो कि बहुत ही विकसित सभ्यता थी, बहुत ही डेवलप्ड सभ्यता थी जो। सम वाइटल फैक्ट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। हमारे जो भी आ, आप ये कह लीजिए जो भी साइट्स हमने देखी हैं, इसमें आपको दो साइट्स और हैं जिनका नाम है शतुघोई और मुंडी गैग। आप लिख सकते हैं शतुघोई और मुंडी गैग, ये अफगानिस्तान में पाई जाने वाली दो इंडस साइट्स हैं, ये सिविलाइजेशन की साइट्स हैं। तो जॉन मार्शल वो पहला स्कॉलर था, वो पहला बंदा था जिसने सिंधु घाटी सभ्यता या Indus Civilization का नाम पहले अपनी जुबान से निकाला था दोस्तों। तो ये था जॉन मार्शल। और एक जगह है दोस्तों सूरकोटड़ा, जो कि कच्छ डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है गुजरात के। ये ऐसी इकलौती इंडस साइट है जहां पर घोड़े होने के प्रमाण मिले हैं, घोड़े के अवशेष मिले हैं, रिमेन्स मिले हैं। अब जो हमने देखा शुरुआत में ही कि वीट और बार्ले, वीट और बार्ले यहाँ पर उगाया जाता था सबसे ज़्यादा। आपको पता है बार्ले से बियर बनता है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये बार्ले, जिसे हम जौ भी कहते हैं। मल्टीग्रेन आटा आप लोग खाएंगे तो उसमें गेहूं, बार्ले, ओट्स, रागी, बहुत सारी चीज़ें मिली होती हैं। तो बार्ले जो था और वीट जो था, ये आपकी मुख्यतः उगाने वाली क्रॉप्स थी, लेकिन बाकी जो क्रॉप्स जैसे कि आपके डेट्स, मस्टर्ड, सेसमम, कॉटन, ये कुछ ऐसी फ़सलें थी जो इनके अलावा भी उगाई जाती थी। तो डेट्स बोले तो आपके खजूर, मस्टर्ड आपके सरसों, सेसमम आपका तिल और कॉटन बोले तो आपका कपास। अब यहाँ के जो लोग थे दोस्तों, मैंने आपको बताया, जो शुरुआती जो लोग थे, पिछले लेक्चर में हमने बात की थी, जो प्रिमिटिव लोग थे, वो जानवरों को पालते थे उनके मांस के लिए, दूध के लिए नहीं। लेकिन जब सभ्यताएँ विकसित हुई, जब उनको पता चला कि भैया ऐसे जानवरों से दूध भी निकलता है, दूध भी मिलता है और दूध हमारे डाइट के लिए बहुत अच्छा है, फ़ायदेमंद है, तो वो लोगों ने जब जानवर पालना शुरू किया तो अब वो लोग मांस के लिए उसको नहीं यूज़ कर रहे थे, अब उसको मांस के लिए अलग से यूज़ कर रहे थे और दूध के लिए भी यूज़ कर रहे थे। इंडस वाली सभ्यता वाले लोग दोस्तों लायन के बारे में नहीं जानते होंगे। क्यों नहीं जानते होंगे? शायद उनका पाला ना पड़ा हो दोस्तों शेरों से, ये भी हो सकता है। दूसरा ये हो सकता है क्योंकि जितनी भी सील्स हमने देखी हैं दोस्तों, उन पर कहीं पर भी लायंस के ट्रेसेस हमें नहीं मिलते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे वो शायद से शेर के बारे में नहीं जानते थे। हाँ, लेकिन एक शहर अमारी, एक छोटा सा गाँव टाइप का इलाका है, जहाँ पर से एक सिंगल इंस्टेंस रिपोर्ट हुआ था कि यहाँ पर एक राइनोसोरस, जो कि वन हॉर्न राइनोसोरस था, इसकी रिपोर्ट हमें मिली थी दोस्तों। हम ये भी कह सकते हैं कि आयरन का इस्तेमाल नहीं रहा होगा इस सिविलाइजेशन में, क्योंकि आयरन की बनी हुई कोई भी चीज़ का ट्रेस हमें नहीं मिला है इस पूरे सभ्यता के अंदर। और जो आपके मेसोपोटामिया और जो आपके सुमेरियन लोग थे, वहाँ के जो टेक्स्ट थे दोस्तों, उसमें जो व्यापार के जो संबंध बताए गए हैं, व्यापार के संबंध में जो बातें की गई हैं, उसमें हमारे इंडस रीजन को दोस्तों एक नाम से पुकारा गया है जिसका नाम है मेलुहा। मेलुहा नाम से इंडस रीजन को पुकारा गया है दोस्तों। हड़प्पन्स जो थे दोस्तों, वो शुरुआती लोग थे जिन्होंने कॉटन प्रोड्यूस किया था। कई लोग कहते हैं कि इजिप्ट का कॉटन सबसे बेहतरीन होता है, होता होगा दोस्तों, लेकिन भारत सबसे महान देश था, है और रहेगा। इसी ने दोस्तों दुनिया को सब कुछ सिखाया है। भारत इकलौता ऐसा देश है जिसने हमेशा सबको दिया है, किसी से कुछ लिया नहीं है, दुनिया को सिखाया है। तो जो कॉटन हम लोग उगाते थे दोस्तों, उसे वो सिंधन कहते थे। अब क्योंकि ये सिंधु नदी के पास उगाया जाने वाला कपास था, इसे इसे सिंधन या सिंडन कहते थे ग्रीक्स के लोग। ये भी एक बहुत बड़ी सभ्यता रही है दोस्तों। मैं पहले ही बता चुका हूं दोस्तों, यहाँ पर जो लोग थे वो जानवरों और पेड़ों पूजा की, पेड़ों की पूजा करते थे। यहाँ पर कोई टेंपल नहीं खोजा गया है आज तक।
बोले तो ये मंदिरों में भगवान की पूजा नहीं करते होंगे, ये भगवान, क्योंकि ईश्वर तो कण कण में है, कण के अंदर भी है, कण के बाहर भी है, ईश्वर तो हर जगह उपस्थित है। तो हो सकता है ये शायद उसी कॉन्सेप्ट को फॉलो करते हों, तो इसीलिए यहाँ पर कोई मंदिर ना बनाया गया हो, क्योंकि ये पीपल के पेड़ की पूजा करते थे जिसे हम फिकस रिलोजिसिया कहते थे, या फिर हम जाने के गाय भैंस और यूनिकॉर्न की पूजा होती थी दोस्तों। यहाँ से हमें प्रमाण नहीं मिलता कि यहाँ पर कोई टेंपल रहा होगा। यहाँ पर एक और सिस्टम फॉलो किया जाता है दोस्तों, जिसे कंप्लीट बरियल कहते हैं, दफनाने की विधि। दफनाने की विधि यहाँ पर सबसे ज़्यादा कॉमन थी कि कोई कोई इंसान की डेथ हो गई है या किसी जानवर की मृत्यु हो गई है, तो ये शायद उसको कंप्लीटली धरती में बरी कर देते थे, दफना देते थे अच्छी तरीके से, ताकि इनको बॉडी से इनको बॉडी से आ, कोई नुकसान ना हो। क्योंकि जब कोई जानवर मरता है या कोई पेड़ पौधा मरता है या कोई इंसान भी मरता है तो उसकी बॉडी से प्रदूषण, जो प्रदूषण तो नहीं कह सकते आप, उसको ये कह सकते हैं कि जितने भी माइक्रोबियल्स उसके ऊपर हमला करेंगे वो हमारे आसपास की वातावरण को दूषित कर देंगे। तो इसीलिए वो बॉडी को डिस्पोज करने के लिए कंप्लीटली बरी करते होंगे। फिर आपका जो स्वास्तिक है दोस्तों, स्वास्तिक का चिन्ह कुछ ऐसा होता है, इसका हिंदू धर्म में बहुत ज़्यादा महत्व है। और ये स्वास्तिक का जो चिन्ह है दोस्तों, इसके ट्रेसेस भी हमें Indus Civilization से ही मिले हैं। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि Indus Civilization के लोग भी हिंदू धर्म के अनुयायी रहे होंगे, ऐसा कहना गलत नहीं होगा। हाँ, ऐसा इसका कोई प्रमाण नहीं मिलता, लेकिन ऐसा कहना भी गलत नहीं होगा। जब हमें स्वास्तिक और हवन कुंड के प्रमाण मिले तो ऐसा कहना गलत नहीं रहेगा। जितने भी स्कॉलर्स थे दोस्तों, मेजोरिटी ऑफ स्कॉलर्स हैं, वो ये मानते हैं कि जो इस सिविलाइजेशन के जो निर्माता थे वो द्रविडियन रहे होंगे। द्रविडियन आपको पता है दोस्तों, जो आपका south India, let us suppose ये आपका गुजरात है दोस्तों, और ये हमारा प्यारा भारत नीचे से, तो ये ये जो आपका रहता है दोस्तों, इलाका रहता है, ये जो आपका इलाका रहता है दोस्तों, ये मान लेते हैं कि आप इस वाले पार्ट को आप समझ लीजिए कि ये वाला जो इलाका आपका, ये द्रविडियंस का इलाका, ये वाला, ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर जो लोग रहे होंगे इन्हीं सारी चीज़ों के आपको क्या रहे होंगे दोस्तों, ये बनाने वाले निर्माता, विकसित करते हैं किसी सभ्यता को, ऐसा माना जाता है कि द्रविडियंस ही होंगे दोस्तों। चलिए, तो यहाँ पर जो द्रविडियंस थे ऐसा माना जाता है कि यही वो निर्माता थे। लेकिन जो आपका धौलावीरा है दोस्तों, धौलावीरा में जाइंट वाटर रिजर्वेयर्स मिले हैं, इसके प्रमाण मिले हैं कि यहाँ पर अंडरग्राउंड ड्रेनेज जो था वो किया जाता था। अब जो अंडरग्राउंड रिजर्व ये ड्रेनेज का पार्ट है। इसका मतलब यहाँ पर पानी को डिस्पोज करने की जो तरीका रहा होगा वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन रहा होगा। यहाँ पर वाटर लॉगिंग जैसी समस्याएं नहीं होती होंगी जैसे हमारे यहाँ आमतौर पर होती रहती हैं दोस्तों। तो धोलावीरा में अभी आपको पता ही लेटेस्ट एक म्यूजियम भी बनाया है, ये बात हमने कर ली है। और भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो मुझे लगता है वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा दोस्तों। कालीबंगा के बारे में मैंने आपको बताया, तो जो कालीबंगा था दोस्तों उसके अंदर जो हमें स्क्रिप्ट मिली हैं या इंस्क्रिप्शंस मिले हैं दोस्तों, वो माना जाता है बोस्ट्रोफिदन, जो कि राइट से लेफ्ट या लेफ्ट से राइट ऑल्टरनेट लाइंस में लिखी जाती हैं। ऐसा माना जाता था कि ये बोस्ट्रोफिडन भाषा में लिखी गई हैं, जो कि द्रविडियंस की भाषा थी दोस्तों। इसीलिए बोला गया था कि हो सकता है कि ये द्रविडियंस ने इनका निर्माण किया हो इन सभी साइट्स का। तो ये था दोस्तों आपका Indus Valley Civilization, और जो भी चीज़ें अभी हम कवर नहीं कर पाए हैं वो आगे आने वाले लेक्चर्स में हम ज़रूर कवर करेंगे। टिल then आप मेरा साथ ऐसे ही बनाए रखना दोस्तों, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें दोस्तों। और मुझसे जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद वो जो बगल में बेल आइकन है दोस्तों उसे ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। Thank you, signing off.